हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी एग्जाम के लिए General science के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं। और आपको बता दूं कि रेलवे ग्रुप डी एग्जाम में General science के 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो रेलवे ग्रुप डी एग्जाम के लिए General science का बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, टोटल 25 क्वेश्चन के लिए। तो इस वीडियो में आपको 50 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट कराऊंगा और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये जो मैं आपको क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। ये रेलवे ग्रुप डी एग्जाम पिछले वर्षों में कई बार पूछे गए और बार बार रिपीट होते हैं, इसलिए आप इस वीडियो को इग्नोर ना करके लास्ट तक देखिए। साथ ही मेरे साथ आप सॉल्व कर लीजिए, प्रैक्टिस सेट भी है और आपके 50 क्वेश्चन भी रेडी हो जाएंगे और काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इस वीडियो को पूरा बहुत ध्यान से देखिए आप। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर लीजिए। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, उस लिंक पर भी क्लिक करके डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर बनाए गए वीडियोज़ बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन है, उसमें क्लिक करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको रेलवे से रिलेटेड ऐसी डेली वीडियोज़ मिलती रहे। स्टार्ट करते हैं दोस्तों, आप मेरे साथ सॉल्व करके लास्ट में कमेंट में आंसर जरूर लिखिएगा, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक नहीं है? आपको बता निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक नहीं है, तो इसका राइट आंसर है option C C O two. Question number दूसरा है, प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई और पृथ्वी पर, हवा में, जल में, किसी अन्य ग्रह पर। आपको बताना प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जल में। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, जीव की उत्पत्ति जीव से होती, इस कथन का सत्यापन किसने किया था? जीव की उत्पत्ति जीव से होती, इस कथन का सत्यापन किया, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ओपेरिन ने। किसने? ओपेरिन ने। क्या कि जीव की उत्पत्ति जीव से होती, इसका कथन सत्यापन किसने किया? ओपेरिन ने। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है दोस्तों, पौधे के किस भाग से कॉफ़ी प्राप्त होती है? पौधे के किस भाग से कॉफ़ी प्राप्त होती है? ऑप्शन है फूलों से, बीजों से, पत्तियों से, फलों से। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है रेलवे एग्जाम में। राइट आंसर इसका है बीस, फूल बीजों से, ठीक है। पौधे के जो तो किस भाग से कॉफ़ी प्राप्त होती है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बीजों से प्राप्त होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा है, निकोटीन पाया जाता है, तो निकोटीन किस में पाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तंबाकू की पत्ती में। किसमें? तंबाकू की पत्तियों में निकोटीन पाया जाता है। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, यदि आप रेलवे ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी करें तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा अच्छी बुक बनाई गई है, PDF बुक है ये। और आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, तो उस लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं आप। और ये बुक ओनली तीस रुपये की, मात्र थर्टी रुपये में इसमें पूरा कंप्लीट पैकेज है, General science और इसके अलावा math, reasoning, current affairs, general awareness, सारा जो है तो बहुत ही महत्वपूर्ण है और रिवीजन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि टाइम कम है। तो यदि आपको रिवीजन कर ले तो आप इस बुक को देख लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर छठा देख लेते हैं, कीटभक्षी पौधा है, कीटभक्षी पौधा कौन सा इनमें से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ड्रोसरा, ठीक है। ड्रोसरा जो कीटभक्षी पौधा है।
क्वेश्चन नंबर सातवां है, डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो ऑप्शन है वाटसन एवं क्रिक को, डॉक्टर ए जी खुराना को, रॉबर्ट हुक को या ब्रिगस एवं किंग को। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन डी, ब्रिगस एवं किंग को। ठीक है, डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार किसको मिला है? ब्रिगस एवं किंग को। क्वेश्चन नंबर आठवां, अनुवांशिकता के जन्मदाता कौन है? अनुवांशिका के जन्मदाता कौन है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है लैमार्क, डार्विन, खुराना, मेंडल। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी मेंडल। ठीक है, अनुवांशिका के जन्मदाता कौन है? तो अनुवांशिकता के जन्मदाता है मेंडल। क्वेश्चन नंबर नौवां है, आलू क्या है? आलू क्या है आपको बताना है, जड़ है या तना है, फल है या बीज है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी तना है, आलू एक तना है। और ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है, काफ़ी ईजी भी है, हालांकि ईजी है लेकिन कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए आपको याद रखना आलू एक तना है। क्वेश्चन नंबर दसवां है, चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम तैयार किया। ऑप्शन आपके सामने दे रखे, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी डॉक्टर जेनर ने। ठीक है, चेचक के वैक्सीन को किसने तैयार किया था सर्वप्रथम? डॉक्टर जेनर ने। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी पर काबू पा लिया गया है? सही उत्तर है इसका ऑप्शन ए टीबी पर। क्वेश्चन नंबर बारहवां है, भारत के लोगों की वसा में पाया जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, प्राकृतिक कीटनाशक एजाडिरक्टिन प्राप्त होता है। प्राकृतिक कीटनाशक एजाडिरक्टिन प्राप्त होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नीम से। ठीक है, किससे प्राप्त होता है? नीम से। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, एंटीबायोटिक होती हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी दवाएं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित में से कौन दूध को दही बनाता है? इनमें से कौन दूध को दही बनाता है? ऑप्शन है खामीर, लैक्टोबैसिलस, राइजोपस, राइजोबियम। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका right answer option B lactobacillus. ठीक है, लैक्टोबैसिलस जो है तो दूध को दही बनाता है। ठीक है, ये एक बैक्टीरिया है लैक्टोबैसिलस, तो दूध को दही बनाता है। क्वेश्चन है, इन्फ्लुएंजा को अधिक प्रचलित रूप में जाना जाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी स्वाइन फ्लू। ठीक है, इन्फ्लुएंजा को अधिक प्रचलित रूप में जाना जाता है स्वाइन फ्लू के रूप में। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, राडार का आविष्कार कौन था? राडार का आविष्कारक कौन था? सही उत्तर है इसका ऑप्शन है रॉबर्ट वाटसन ने। ठीक है, राडार का आविष्कार किसने किया था? रॉबर्ट वाटसन ने। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी यकृत। ठीक है, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा कौन सा अंग प्रभावित होता है? यकृत। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? इनमें से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? सही उत्तर होगा इसका option D vitamin B twelve में। ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व में जो तो कोबाल्ट पाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, इनमें से रक्त दाब का मापा केंद्र कौन सा है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी स्फिग्मोमैनोमीटर। ठीक है, स्फिग्मोमीटर रक्तदाब का मापा केंद्र कौन सा है?
स्फेग्मोमैनोमीटर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन है यूरेनियम का। ठीक है, यूरेनियम को किसका उपयोग होता है इसका? विद्युत उत्पन्न करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, लोलक की कालावधि, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। ठीक है, लोलक की जो टाइम पीरियड होता है वो लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? राइट आंसर है ऑप्शन सी उत्तर की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, श्वेत प्रकाश को नली में कैसा पैदा करते हैं? श्वेत प्रकाश को नली में कैसा पैदा करते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी तंतु को गर्म करके। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसी होती है? महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसी होती हैं? सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन डी चंद्रमा से। ठीक है, महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसी होती है? चंद्रमा से। अगला प्रश्न है छब्बीसवें नंबर का, कमरा को ठंडा किया जा सकता है। कमरे को ठंडा किया जा सकता है तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी संपीड़ित गैस को छोड़ने से। अगला प्रश्न है, प्रकाश में सात रंग होते हैं, सात रंगों को अलग अलग करने का तरीका क्या है? आपको बताना है प्रकाश में जो सात रंग होते हैं उसको रंगों को अलग करने का तरीका क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है। ठीक है, एक प्रिज्म से रंगों को अलग किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, सूर्य ग्रहण तब होता है जब, तो आपको बताना है सूर्य ग्रहण कब होता है। राइट आंसर होगा दोस्तों इसका चंद्रमा बीच में हो। सूर्य, ठीक है, सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा बीच में हो। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा दिन कब होता है? सबसे छोटा दिन कब होता है? जिसका राइट आंसर है दोस्तों तेईस दिसंबर को। ठीक है, सबसे छोटा दिन कब होता है? तेईस दिसंबर को। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तीसरे नंबर पर, सोने को घोला जा सकता है, तो सोने को किसमें घोला जा सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा एक भाग नाइट्रिक अम्ल में। ठीक है, सोने को घोला जा सकता है किसमें? तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा एक भाग नाइट्रिक अम्ल में। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी पोटेशियम साइनाइड। ठीक है, चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? पोटेशियम साइनाइड द्वारा। Question number thirty two, hydrogen को जलाने से क्या बनेगा? हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? ऑप्शन है ऑक्सीजन, राख, मिट्टी, पानी। सही उत्तर है ऑप्शन डी पानी। हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनता है? पानी। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, मायोग्लोबिन में कौन सा धातु होता है? मायोग्लोबिन में कौन सा धातु होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लोहा। अगला क्वेश्चन है, एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? ऑप्शन है पेट्रोलियम, पृथ्वी, एक पेड़ या एसिडों के रासायनिक अभिक्रिया से। सही उत्तर है ऑप्शन सी एक पेड़ से। एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? एक पेड़ से। अगला क्वेश्चन है, पीतल कौन सी धातुओं का मिश्रण है? पीतल इनमें से कौन सी धातुओं का मिश्रण है? सही उत्तर है इसका ऑप्शन डी तांबा और जस्ता। ठीक है, पीतल कौन सी धातुओं का मिश्रण है दोस्तों? तांबा और जस्ता का। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है क्योंकि? इसका सही उत्तर क्या होगा?
दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी क्लोरीन के कारण, ठीक है, क्लोरीन के कारण। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, जब वैद्युतिक ऊर्जा गति में परिवर्तन होती है तब क्या होता है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी थर्टी परसेंट उष्मा की हानि होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? राइट आंसर है ऑप्शन ए इथाइल एल्कोहल, ठीक है, शक्कर किण्वन से क्या बनता है? Ethyl alcohol. Question number thirty nine है, अम्ल वर्षा होती है ऑप्शन है कारखानों से, पेट्रोल से, कोयला जलने से या लकड़ी से। सही उत्तर होगा दोस्तों इसका, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कारखानों से, ठीक है, अम्ल वर्षा होती है कारखानों से। अगला क्वेश्चन है, गेहूं की खेती के लिए कौन से उर्वरक उपयोग करेंगे? गेहूं खेती के लिए कौन से उर्वरक उपयोग करेंगे? राइट आंसर है option A nitrogen. Question number forty one है, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आपके पास ऑप्शन दे रखे हैं तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं। जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तब इसका भार बदल जाएगा लेकिन इसका द्रव्यमान नहीं बदलेगा। Question number forty two.